हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका हमारे आज के इस रेसिपी वीडियो पे। और आज हम आपको बनाकर दिखाने वाले हैं बोड़ा मतलब लोबिया की स्वादिष्ट सब्जी। बिल्कुल इसी तरह से आपको बनाकर दिखाएंगे। देख सकते हैं लगभग 300 ग्राम लोबिया को अच्छी तरह से धोकर इसे हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। लोबिया को काटते वक्त इसमें से हल्के-हल्के रेसे इसके साइड में से निकल रहे थे, उसे भी हमने हटाकर साफ़ कर लिया है। इसके साथ बस दो पीस आलू को अच्छी तरह से छीलकर इसे लंबे-लंबे थोड़े मोटे आकार में देख पा रहे हैं, इस तरह से हमें कट करके रख लेने हैं। और बस अब चलिए इस रेसिपी को फटाफट से आपको हम बनाकर दिखाते हैं। कढ़ाई पर अभी बस थोड़ा सा सरसों तेल को डालकर इसे हम गरम करेंगे और सबसे पहले इसमें हम कटे हुए आलू को डालेंगे। आलू को अच्छे तरीके से चम्मच से चलाते हुए हाई फ्लेम पर इसे बस तीन से चार मिनट तक हमें फ्राई करना है। कुछ देर के बाद अब आप देख सकते हैं आलू जब हमारे इस तरह से बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुके हों, तब हम गैस के फ्लेम को कम करके इन फ्राई किए हुए आलूओं को कढ़ाई में से निकाल करके अलग रख लेंगे। अब इस पर हम थोड़ा सा ऑयल और डालेंगे और गैस के फ्लेम को हाई करके इस पे हम कटे हुए लोबिया को डालकर फ्राई करेंगे। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें आलू और लोबिया दोनों ही चीज़ों को अच्छे से फ्राई करके रख लेना होता है। लोबिया को हमें हाई फ्लेम पर चार से पाँच मिनट फ्राई करना है और लोबिया बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो जाएगी। कुछ देर लोबिया को फ्राई करके अब आप देख सकते हैं लोबिया को हमने पूरी तरह से फ्राई नहीं किया है, ये अब भी आपको हरे दिख रहे हैं। और इसी तरह से लोबिया को हमें फ्राई करना है और गैस के फ्लेम को कम करके इसे भी कढ़ाई में से निकाल करके अलग रख लेंगे। दोनों ही चीज़ों को फ्राई करने तक तो ठीक था, इसे तो कोई भी कर लेगा, पर अब हमें थोड़ा ध्यान से इस सब्ज़ी को बनाना है। कढ़ाई पर हमें टोटल दो बड़े चम्मच तेल को ही रखना है और इस तेल को हम गरम कर लेंगे और सबसे पहले इसके साथ में डालेंगे दो पीस मीडियम आकार के पतले पतले कटे हुए प्याज। प्याज को हमें चम्मच से चलाते हुए बिल्कुल धीरे-धीरे फ्राई करना है, जिससे प्याज जो है वो फ्राई होने के साथ-साथ एकदम से नरम हो जाएंगे और बाद में ग्रेवी के साथ एक भी प्याज आपको नहीं दिखेगी। सारा का सारा प्याज जो है वो मसालों के साथ में मिलकर पक जाएगा।
थोड़ी देर के बाद अब आप देखिए, प्याज को जब हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे तब इन फ्राई किए हुए प्याज के साथ में डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। दो चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट को डालकर प्याज के साथ में थोड़ा सा हल्का सा इसे मिक्स कर लेंगे। अब इस पर आधी छोटी चम्मच हल्दी और एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। अब इन मसालों को एक साथ मिक्स करते हुए लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। कुछ देर मसालों को पकाने के बाद अब इसके साथ में हम एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक छोटी चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक। इन मसालों पर हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करना है, इसे बस लो फ्लेम में तीन से चार मिनट सभी चीज़ों के साथ मिक्स करते हुए पका लेंगे। इन मसालों को ध्यान रखें कि लो फ्लेम पर ही हमें पकाना है, नहीं तो हमारे मसाले जो हैं सूखे हैं वो जल सकते हैं। थोड़ी देर मसालों को पकाकर अब इसके साथ में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम करके मसालों के साथ पानी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी को अच्छी तरह मिक्स करके अब इस पर हम फ्राई किए हुए आलू और लोबिया दोनों ही चीज़ों को डालकर मसालों के साथ कुछ देर तक मिलाएंगे। आलू और लोबिया को देख सकते हैं, हमने मसालों के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसे पकाने के लिए हम इस पर एक गिलास पानी ऐड करेंगे। पानी को अच्छे से मिक्स कर लेना है सब्जी के साथ में और फिर हम गैस के फ्लेम को मीडियम रखकर कढ़ाई को कवर करके इस सब्जी को 10 से 15 मिनट तक पका लेंगे। 15 मिनट पकाकर अब इसके कवर को ओपन करेंगे और गैस के फ्लेम को बंद करके चम्मच से एक दो बार चलाते हुए लोबिया और आलू दोनों ही चीज़ों को चेक करके देख लेंगे। देख सकते हैं अब ये बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुके हैं और सब्ज़ी भी बनकर तैयार हो चुकी है। इसके साथ में हम बस थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर को डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब ये आलू और lobia ki sabji पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें, ये आपको खाने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगेगी। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है, अच्छी लगती है सच में, तो आप इस वीडियो को लाइक एंड हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।